Shivani ji, क्या हुआ? आप यहां क्यों आई थी?
वो आ, पता नहीं मेरे दिमाग में कुछ चल रहा था और मैं यहाँ आ गई।
शिवानी जी, कहीं आपको स्लीप वॉकिंग, अब नींद में चलने की समस्या तो नहीं है?
नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। ये ये ऐसा पहली पहली बार ही हुआ। वो मैं अपने कमरे में थी, कुछ सोच रही थी और अचानक ही मैं यहाँ आ गई। लेकिन इस बीच में क्या हुआ कुछ याद नहीं है।
चिंता मत कीजिए शिवानी जी, सब ठीक हो जाएगा।
अगर चिंता मुक्त होना है तो मेरे त्रिशूल को लौट कर आना होगा, लेकिन वो तो ना जाने कब आएगा, कहाँ चला गया है कुछ नहीं पता। इसलिए चिंता तो होगी ही।
मैं हूं ना, सारी परेशानियां दूर करने ही तो मैं यहां आया हूं। शिवानी जी, आपके दिल का दुख, दर्द, पीड़ा मैं सब समझ सकता हूं। आप अपने पति से कितना प्यार करती हैं ये बात मैं अच्छे से जानता हूं। आपका यही प्यार उन्हें वापस लाएगा। शायद आपको अंधेरे में रखकर वो यहीं आपके आसपास हो। आप अभी चिंता मुक्त होकर जाइए, आराम से सो जाइए। ये शिवानी को क्या हुआ है? अचानक मेरे पास कैसे आ गई? कहीं उसे मैं ही त्रिशूल हूं ये पता चल गया, या फिर उसे कोई और परेशानी सता रही है क्या? हाँ सर, मैं भी वहां गया था। One minute. हाँ, पता चलते ही मैं आपको रिपोर्ट कर दूंगा। All right sir, thank you.
क्या हुआ शिवानी जी? चेहरे पर हजार सवाल दिखाई दे रहे हैं। सवाल कैसे पूछूं यही सोच रहे हैं ना? पूछिए, शर्माइए मत।
वो अम, आप तृष्णा और दाक्षायणी के बारे में कुछ जानकारी इकट्ठा कर रहे हो ना? कुछ पता चला क्या आपको? आ, उनका चरित्र तो ठीक है ना? आपको उन पर कोई शक है क्या?
हम्म, ये तो सच है कि मुझे उन पर शक है। इसके कई सारे कारण हैं, क्योंकि उनके हाव भाव, बातें, चाल चलन से लगता है ये सब कुछ बहुत अजीब है। मैंने कई जगह पूछताछ की, इन दोनों को उस गांव में कोई नहीं जानता। उनके पास आधार कार्ड नहीं है, वोटर आईडी नहीं है, इतना ही नहीं राशन कार्ड भी नहीं है। इसके अलावा उस गांव में उनका रहने का कोई ठिकाना भी नहीं है। और उनका मिस्टर धनंजय के अलावा हम्म वैसे अचानक ये सारे सवाल क्यों?
वो इस घर में जितने भी लोग हैं सब बहुत भोले हैं। अगर उन्हें तृष्णा और दाक्षायणी के बारे में पता चल गया तो बेचारे दुखी हो जाएंगे ना, और डर भी जाएंगे।
मैं कुछ समझा नहीं।
प्लीज इस बारे में घर वालों के सामने कोई बात मत करना। मुझे लगता है कि घर वालों को इनसे दूर ही रखना चाहिए।
किसी को क्या पता नहीं चलना चाहिए। सच एक ना एक दिन तो सबके सामने आ ही जाता है।
हाँ, लेकिन हर चीज का एक सही वक्त भी तो होता है ना। अगर उस वक्त सच्चाई पता चले तो बेहतर होगा, है ना? मतलब मैं ये कह रही थी कि
डिस्टर्ब तो नहीं किया?
हाँ, बिल्कुल नहीं। आप यहां कुछ कहने आई है ना? कहिए।
वो जरा शिवानी को देखिए ना, बेचारी कितनी दुखी है, कितना दर्द सह रही है ये। बेचारी का पति न जाने कहाँ चला गया है। इसका दुख आपको नहीं दिखाई दे रहा है क्या? मतलब आप कुछ पता लगाने के लिए यहाँ आए हो, लेकिन ऐसा लगता है जैसे आप तो कुछ कर ही नहीं रहे हो। त्रिशूल के ना होने की वजह से कितनी दुखी है ये। आप जल्द से जल्द त्रिशूल के बारे में पता लगाइए।
हम्म, आपका कहना है कि मुझे त्रिशूल के बारे में पता करना चाहिए, उसके बाद ये पता करना चाहिए कि इस घर में लोग अजीब बर्ताव क्यों कर रहे हैं, है ना?
हम आज जो पूजा करने वाले हैं वो बहुत ही खास पूजा है। ये महाशक्ति कुंद्रासुर को आह्वानित करने की पूजा है। ये पूजा सफल हो गई तो हम जो चाहते हैं बिल्कुल वैसा ही होगा। तृष्णा,
हाँ दाक्षायणी, अगर हम ये पूजा करने में सफल हो गए तो तुम्हें नागमणि और मुझे आदिशेष।
क्या बातें कर रही हैं ये दोनों, कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
चलो चलते हैं।
अरे इस वक्त ये दोनों कहाँ जा रही हैं? इन दोनों की हरकतें मेरे शक को यकीन में बदल रही हैं। नहीं, मुझे पता लगाना ही होगा कि इनका इरादा क्या है, तभी मुझे मेरे सवालों का जवाब मिल सकता है। मुझे इनका पीछा करना ही होगा। हे परमेश्वर।
तृष्णा, तुम्हारे श्राप का असर दिखाई दे रहा है। अगर किसी जिंदा युवती के खून से तुम्हारी यौवन की रक्षा ना की गई तो तुम्हें जिंदगी भर ऐसे ही रहना पड़ेगा। तुम्हें कोई भी ठीक नहीं कर पाएगा तृष्णा।
दाक्षायणी, युवती चाहिए,
ऐसे घने जंगल में हमें युवती कहाँ मिलेगी तृष्णा?
कुछ भी करो लेकिन मुझे युवती चाहिए। जाओ युवती को ढूंढो।
मैं, मैं अभी कुछ करती हूँ तृष्णा।
आ, आ, बेटा, मेरी दोस्त वो चक्कर खाकर बेहोश हो गई है, उसे उठाने में जरा मेरी मदद कर दोगी बेटा? आओ ना बेटा,
जाओ।
चलो मेहरबानी करके मदद कर दो। आओ बेटा। तृष्णा, तृष्णा।
रक्त यवनी मतलब किसी और के खून से अपने यौवन की रक्षा करने वाली। ये इस वक्त यहाँ खून चूसने के लिए आई थी क्या? इसका मतलब ये दोनों सामान्य मनुष्य नहीं है, ये जादूगरनियां हैं, वामाचार और तंत्र मंत्र करने वाली। इन दोनों को मेरे घर में क्या काम हो सकता है? घर जाकर अंकल से इन दोनों के बारे में पूछती हूँ।
और कितने दिन दाक्षायणी? तीन दिन में एक बार रक्त आहार, ऐसे ही चलता रहा तो सबको हमारे बारे में पता चल जाएगा।
हाँ तृष्णा, पहले उस नागिन का सर्वनाश करना होगा, नागमणि को हमारे अधीन करना होगा, उसके साथ तुम्हारी शादी करनी होगी, उसके बाद ही तुम इस श्राप से मुक्त हो सकती हो।
हम उस नागिन को मार तो देंगे, लेकिन त्रिशूल कहाँ है ये हमें नहीं पता दाक्षायणी।
यदि हमें उसके बारे में पता करना है तो हमें पहले नागमणि हासिल करनी होगी।
इसका मतलब त्रिशूल को हासिल करने के बजाय पहले हमें नागमणि को हमारे अधीन करना होगा।
तुम बिल्कुल सही कह रही हो तृष्णा, हम दोनों के पास उस पाताल भैरवी का आशीर्वाद है। चलो तृष्णा।
इसका मतलब ये दोनों मंत्रवादिनियां हैं या फिर नागमणि हासिल करने के लिए किसी और लोक से आई हैं। यदि मुझे मेरे आदिशेष को हासिल करना है तो इन्हें रोकना होगा और इनसे पहले मुझे नागमणि हासिल करनी ही होगी।
तृष्णा, हम घोर राक्षस कुंद्रासुर को आह्वानित करने जा रहे हैं। यदि वो यहाँ आ गया तो हमें कोई नहीं हरा सकता। लेकिन यदि हमारी इस पूजा में किसी तरह का कोई भी विघ्न आ जाता है तो इससे हमारी जान को भी खतरा हो सकता है।
समझ गई दाक्षायणी, हमारे इस पूजा में कोई विघ्न उत्पन्न नहीं होगा। तुम पूजा शुरू करो, कोई भी विघ्न उत्पन्न ना हो इसका ध्यान रखूंगी मैं। दाक्षायणी, ये नागिन जरूर किसी माया से ही बनी है। ओम जय काल श्री काल काल भैरवी, ओम फट फट स्वाहा।
नागमणि हासिल करने के लिए पूजा कर रहे हो? मैं इस पूजा को कभी सफल नहीं होने दूंगी।
हमें सिर्फ जीतना आता है, जो बीच में आते हैं हम उन्हें मार देते हैं। हम महामंत्रवादिनियां हैं।
मैं मायांगिनी हूँ, नागलोक की इच्छाधारी नागिन। आज तक मुझसे कोई भी जीत नहीं पाया है। नागमणि सिर्फ मेरी है, मैं उसे तुम्हें हासिल नहीं करने दूंगी।
<laughs> अरे ए सांप, तुम चाहे कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो, लेकिन हमारे लिए तुम तिनके के समान हो। तृष्णा,
ओम राम ह्रीम फट।
एक बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। उस दिन मतलब उस दिन तृष्णा ने ही मेरा खून चूसा होगा, इसीलिए मेरी मेरी वैसी अवस्था हो गई थी। मतलब मेरा शक बिल्कुल सही था। ये दोनों सामान्य मनुष्य नहीं हैं। वामाचार करने वाले, साधुओं की वेशभूषा वाले बहरूपिये हैं। अंकल के हिसाब से दाक्षायणी उनकी बीवी है, तृष्णा उनके भाई की बेटी, लेकिन सच्चाई तो कुछ और है। तो फिर वो दोनों यहाँ आखिर क्यों आई होंगी? और वो पूजा वो किस उद्देश्य से कर रही हैं? अंकल की बातों से लगता है कि उन्हें इस बारे में कुछ भी नहीं पता। क्या सच में अंकल को इनके बारे में कुछ भी नहीं पता है?
मैंने तुम पर दिग्बंधन डाल दिया है। अब तुम यहां से बचकर कहीं नहीं जा सकती। तुम नाग हो, इसका शक हमें तुम पर पहले से ही था, लेकिन अब तुमने खुद ही ये बात साबित कर दी। अब नागमणि सिर्फ हमारी।
मैं ऐसा नहीं होने दूंगी।
तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती हो।
कौन हो तुम लोग? क्या उद्देश्य है तुम्हारा?
<laughs> हम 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 हैं, लेकिन हमारा उद्देश्य है नागमणि हासिल करना। इसके बाद त्रिशूल के बारे में पता लगाकर उससे शादी करना ही मेरा लक्ष्य है। वो ही वो ही मेरा पति होगा, वही मुझे श्राप से मुक्ति दिलाएगा।
नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। जब तक मेरी सांसें चल रही हैं तब तक मैं ऐसा कुछ भी नहीं होने दूंगी।
तुम्हारी धमकियों से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी फिलहाल तुम्हें हमारी बंदी बनकर रहना होगा। आवाहयामि मायंगिनी आवाहयामि। <laughs>
अंकल,
आ, हाँ,
आप यहाँ अकेले क्या कर रहे हैं? नींद नहीं आ रही है क्या? आ, आंटी कहाँ है?
दरअसल वो कहीं बाहर गई है।
वैसे कहाँ गई हैं?
वो तुम्हारी आंटी ने मुझे कुछ बताया नहीं।
इतनी रात को वो बाहर गई हैं और आपको बताया भी नहीं कि कहाँ जा रही हैं?
हाँ आ, वो हाँ, दाक्षायणी को ऐसे रात में खाने के बाद स्टेट में घूमना बहुत पसंद है। मैं भी कभी कभी घूमने जाता हूँ, लेकिन आज मेरा मन नहीं कर रहा था तो इसलिए मैं उनके साथ नहीं गया।
इसका मतलब ये झूठ बोल रहे हैं।
पाताल भैरवी, शूद्र पावनी, पूरे भूमंडल में नागमणि जहां कहीं भी हो उसकी शक्तियों के बारे में हमें पता चले ऐसा कुछ करो। उस नागमणि को हासिल करने के लिए उसके स्थान के बारे में सूचित करो। प्रखर शक्ति यहां से निकल चुकी है तृष्णा। नागमणि जहां कहीं भी होगी वो चमक चमक कर अपने अस्तित्व के बारे में हमें सूचित करेगी।
तो फिर हमें उसे हासिल करने के लिए शक्ति का पीछा करना चाहिए।
उसकी कोई आवश्यकता नहीं। पहले इस शक्ति को जाकर नागमणि को पहचानने दो। तत्पश्चात हम कुंदरासुर को यहाँ आह्वानित करेंगे, फिर वो जाकर नागमणि हमें ला देगा।
मतलब वो तृष्णा और दाक्षायणी बुरी शक्तियां हैं, ये बात तो तय है, लेकिन उन्हें हमारे घर से क्या लेना देना है? उनका उद्देश्य क्या है? कुछ समझ में नहीं आ रहा। कहीं त्रिशूल के गायब होने के पीछे इन्हीं दोनों का हाथ तो नहीं है? वो दाक्षायणी सच में अंकल की बीवी है भी क्या? अंकल की बातों से तो लगा कि वो बेचारे बहुत डरे हुए हैं। मतलब इन दोनों ने उन्हें डराकर धमकाकर अपने वश में कर लिया है। मुझे इनके उद्देश्य या फिर लक्ष्य के बारे में कैसे पता चलेगा? हे परमेश्वर, अब इनका उद्देश्य जाने बिना मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं आगे क्या करूं। प्लीज मेरी सहायता कीजिए, मेरी सहायता कीजिए भगवान।
ओम पाताल भैरवै नमः। ओम रक्त केचर्ये शूद्र रागेश्वर्यै नमः। महाअसुर कुंद्रासुर आवाहयामि।
घोर राक्षस
मुझे बुलाने का उद्देश्य क्या है?
जाओ कुंद्रासुर, वायुवय दिशा में कहीं तो नागमणि है। तुम्हें दिखाई दे इसलिए मैंने उसे प्रखर शक्ति द्वारा चमका दिया है। जाओ उसे हमारे पास लेकर आओ।
जैसा आप कहें।
तृष्णा, अब कुछ ही समय में नागमणि नागमणि हमारी हो जाएगी। वो नाग शक्ति हमारे अधीन होगी। हम जो चाहते थे वैसा ही होने जा रहा है। हम मौत पर विजय हासिल करेंगे।
हाँ दाक्षायणी, मैं जिसे चाहती हूँ वो जल्द मेरा होने वाला है। मैं जल्द श्राप से मुक्त होने वाली हूँ।
आ,
ए,
कौन हो तुम? रुको! ए!
दाक्षायणी, वहां क्या हो रहा है कुछ बता सकती हो?
ए, कौन हो तुम? बताओ कौन हो तुम? वो इसे क्यों लेकर जा रहा था? इसमें ऐसी कौन सी खास बात है?
तृष्णा, कुंदरासुर मर गया।
इसका मतलब उसके हाथ में जो आभूषण था उसी में नागमणि है।
पता नहीं तृष्णा, लेकिन हमें उसे हासिल करना ही होगा।
मतलब वो ही नागमणि है। इतने दिन से वो हमारे आंखों के सामने थी और हम उसे पहचान नहीं पाए।
उस आभूषण में नागमणि है, लेकिन ये बात उसे बिल्कुल नहीं पता। हमें उसे हासिल करना होगा तृष्णा, हम उसे हासिल करके ही रहेंगे।
ये कौन है? हेलो मिस्टर, हेलो, उठिए। एक्सक्यूज मी। धनंजय, माँ, दादी, शिवानी, धनंजय, सब बाहर आइए, आइए।
क्या हुआ? ऐसे चिल्ला क्यों रहे हो? कोई मर गया है क्या?
कोई मर गया है इसलिए चिल्ला रहा हूं, यहां देखिए।
हे भगवान! दमयंती, दमयंती,
कौन है ये?
ये क्या है धनंजय? सुबह सुबह हमारे घर में ये लाश, इसका क्या मतलब है?
दादी, आप शांत हो जाइए, मैं पुलिस टीम को बुलाता हूं और फोरेंसिक टीम वाले भी आएंगे, वो ही हमें इसके बारे में बताएंगे। चिंता मत कीजिए।
इसके शरीर को देखने से लगता है इसकी मौत की वजह कोई मनुष्य नहीं, जरूर इसे किसी सांप ने ही मारा है।
कहीं इन्हें पता ना चल जाए कि इसे मैंने मारा है।
हे भगवान, मेरा बेटा गायब हो गया, मेरा पोता भी गायब हो गया, और ऐसे समय पर ये दुर्घटना। दमयंती, न जाने अब और क्या क्या देखना बाकी रह गया है।
दादी जी, आप अपने आप को संभालिए और रोना बंद कीजिए। माँ, इन्हें अंदर ले जाइए।
चलिए।
जाइए दादी। एक्सक्यूज मी, ये मौत कैसे हुई है मेरी टीम आकर इंक्वायरी करेगी। तब तक इस घर से बाहर कोई नहीं जा सकता। So please.
आ, हेलो शिवानंद।
क्या करें, कुंदरासुर की मौत की वजह से कई सवाल पैदा हो चुके हैं। इस घर में रहने वाले लोगों को हम पर शक हो सकता है।
अगर शक हो भी गया तो क्या फर्क पड़ता है दाक्षायणी? हम ऐसे नाटक करेंगे जैसे कुछ नहीं पता, किसी को कुछ नहीं पता चलेगा।
लेकिन मैं सब कुछ जान चुकी हूँ। क्या हुआ, तुम दोनों ऐसे चुप क्यों हो गई हो? मुझे सब पता चल गया है। तुम दोनों इस घर में दोस्त बनकर नहीं बल्कि दुश्मन बनकर आई थी, ये पता चल गया है। तुम दोनों काली विद्या करती हो, मंत्रवादी हो। हाँ, और तुम दोनों अंकल के भी कुछ नहीं लगती हो, है ना? बस उनका विश्वास जीतकर या उन्हें डरा धमकाकर उनके साथ रह रही हो, है ना?
ये तुम क्या कह रही हो?
सच बोल रही हूँ। मुझे तुम दोनों पर कई दिनों से शक हो रहा था। तुम्हारी सच्चाई जानने के लिए कल रात मैंने तुम दोनों का पीछा भी किया था। पीछा करते वक्त अजीबोगरीब बातें, तंत्र मंत्र देखकर मैं समझ गई कि तुम दोनों कौन हो।
दाक्षायणी, ये क्या बोली जा रही है? आखिर कहना क्या चाहती हो तुम?
ए, बंद करो अपना ये नाटक। उस लड़की का खून चूसते हुए देखा था मैंने, मैंने अपनी आंखों से देखा है। मैं ये भी जानती हूँ कि एक महीने पहले तुम दोनों ने मेरे कमरे में घुसकर मेरे शरीर से मेरा खून भी चूसा था। सच बताओ, आखिर तुम कौन हो? तुम्हारा उद्देश्य क्या है? बोलो। अगर नहीं बताओगी तो मैं सबको बता दूंगी कि तुम दोनों काली विद्या करने वाली महामंत्रवादी हो।
<laughs> शिवानी, शिवानी, तुम हमारी सच्चाई बताओगी? बता दो, लेकिन तुम्हारे कहने के बाद हम भी एक सच्चाई बताएंगे। जानती हो क्या कि शिवानी इस दुनिया की नहीं बल्कि वो नागलोक की नागिन है।
बुलाओ, सबको बुलाओ, अभी बुलाओ। तुम नागिन हो, ये बात सबको पता चलनी चाहिए।
तुम दोनों ऐसा कुछ नहीं कर पाओगी। तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानती हो। मेरे लिए बस एक पल ही काफी है तुम दोनों को खत्म करने के लिए। तुमने जिस राक्षस को भेजा था उसे बस एक पल में अपने हाथों से मैंने मार दिया था।
अगर उसे मार सकती हूँ हाँ, तो तुम्हें मारना भी मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है।
शिवानी, तुम शक्तिशाली हो, सच कहा, लेकिन तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि हम मर गए तो तुम्हारा पति भी नहीं बचेगा।
क्या कहा? ये तुम क्या बोल रही हो? मेरा त्रिश, त्रिशूल कहां पर है?
तुम्हारा पति हमारे दिग्बंधन में है। तुमने अगर हमें कुछ भी किया तो उसी पल मैं उसे मार दूंगी। क्या सोचा तुमने कि तुम्हारा पति अचानक कहीं चला गया, वो जल्द लौट आएगा करके तुम उसका इंतजार कर रही थी? लेकिन वो कभी नहीं आएगा। जब तक हमारा काम पूरा नहीं हो जाता तब तक वो वहीं रहेगा। तुमने अगर हमें थोड़ा भी परेशान किया तो मैं उसे मार दूंगी।
क्या क्या करना होगा मुझे?
हमें नागमणि चाहिए। अगर तुम हमें वो ला दो तो तुम्हें तुम्हारा पति मिल जाएगा, नहीं तो तुम्हारा पति हमेशा के लिए दूर हो जाएगा।
ए, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? सच बोल रही हूँ, मैं भी नहीं जानती कि नागमणि कहाँ है। प्लीज मेरा मेरा त्रिशूल कहाँ है मुझे बताओ। हाँ
शिवानी, तुम्हें समझ नहीं आ रहा क्या? त्रिशूल चाहिए तो हमें नागमणि देना होगा। हमने हमारी बात कह दी, अब तुम्हारी मर्जी।
तृष्णा, त्रिशूल कहाँ है ये बात हम नहीं जानते, तो तुमने ऐसा क्यों कहा उससे?
त्रिशूल कहाँ है ये बात उसे भी नहीं पता। मौके का फायदा उठाने का मन किया तो उठा लिया। नागमणि कहाँ है ये बात उसे नहीं पता, लेकिन वो उसके पास है ये हमें अच्छे से पता है। अब हर हाल में उससे नागमणि हासिल करनी ही होगी।
स्वामी जी, बहुत बड़ी समस्या आ गई है। मुझे मेरे आदिशेष के बारे में बता दीजिए स्वामी जी, मुझे उसे बचाना होगा।
क्या आदिशेष को तुम बचाना चाहती हो? जो दूसरों को बचाने आया है उसे हम क्या बचाएंगे? <laughs>
स्वामी जी, हमारे घर में दो दुष्ट शक्तियां घुस आई हैं। वो दोनों मंत्रवादिनी हैं,
शांत हो जाओ। नागमणि की आस में सकल शाकनी, डाकनी, मोहनी महामारियों का साथ मिलना बहुत सहज बात है।
लेकिन उन दोनों ने मेरे मेरे आदिशेष को बंदी बना लिया है स्वामी जी।
भोलेनाथ, ये क्या कह रही है? बंदी बना लिया है?
हाँ स्वामी जी, त्रिशूल उनके दिग्बंधन में है। उन्होंने मुझसे कहा कि अगर त्रिशूल चाहिए तो नागमणि को ढूंढ कर लेकर आओ, लेकिन नागमणि कहाँ है ये तो ये तो मैं भी नहीं जानती। मैं नागमणि का पता कैसे लगाऊं? ना जाने वो कहाँ है। अब आप ही इन सब का जवाब दे सकते हैं स्वामी जी।
हे भोलेनाथ, श्रीकंठ, हे नंजुडेश्वर, उत्तर को ही आपने प्रश्न बना दिया है।
स्वामी जी, आपकी बातें मुझे समझ में नहीं आ रही हैं। उन दुष्ट शक्तियों ने मेरे त्रिशूल को बंदी बना रखा है।
<laughs> हाँ हाँ, उस चंद्रशेखर के आशीर्वाद से उन दुष्ट शक्तियों को खत्म करने का तुम प्रयत्न तो करो।
सब कुछ बहुत धुंधला धुंधला सा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे।
ये परीक्षा है, हाँ देव परीक्षा है। अगर तुमने इस परीक्षा में सफलता हासिल की तो नागमणि प्राप्त कर लोगी, आदिशेष से मिल जाओगी और नागलोक को बचा पाओगी।
लेकिन मैं
सामना करने की शक्ति, मारने की शक्ति, बदलने की शक्ति और बदला लेने की शक्ति, ये सभी शक्तियां तुम्हारे अंदर हैं। तुम्हें किस बात का डर है? जाओ, डर के बिना लड़ो, युद्ध करो।
स्वामी जी ए, एक मिनट। स... वो दोनों कौन हैं? उनका उद्देश्य क्या है? वो मेरे घर में क्यों घुस आई हैं? उन्होंने मेरे आदिशेष को बंदी क्यों बनाकर रखा है? वैसे मेरा आदिशेष तो महाशक्तिशाली है। इस पूरी दुनिया में उसके जितना शक्तिशाली और बलवान कोई भी नहीं है। तो मेरे आदिशेष को इन दोनों सामान्य मंत्रवादिनी ने बंदी कैसे बनाया? मुझे विश्वास नहीं हो रहा है।
हो सकता है कि इन्होंने कहीं से वो शक्ति प्राप्त की होगी। हाँ, इसके पीछे कोई और हो सकता है, उसका पता लगाना होगा, नहीं तो मेरा भविष्य और मुश्किलों भरा हो सकता है। हे परमेश्वर, मेरे आदिशेष को बचाने के लिए, उन दुष्ट शक्तियों के साथ युद्ध करने के लिए मुझे शक्ति प्रदान कीजिए। आशीर्वाद दीजिए प्रभु।